दोस्तों, हिंदी सिनेमा की दिग्गज गायिका लता मंगेशकर ने बानवे साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया। लता मंगेशकर कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी। ऐसे में दोस्तों उन्हें मुंबई की ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। सिंगर के हालात को देखते हुए डॉक्टर्स ने उन्हें तुरंत अस्पताल में भर्ती किया था। दोस्तों, स्वर कोकिला को कोरोना होने की खबर उनकी भांजी रचना ने दी थी। ए एन आई से बात करते हुए इन्होंने उस वक्त कहा था कि लता दीदी की हालत फिलहाल ठीक है। रचना ने आगे कहा था कि उनकी उम्र को देखते हुए एहतियाती कारणों से ही उन्हें आई सी यू में रखा गया है। कृपया हमारी प्राइवेसी का सम्मान करें और दीदी के लिए प्रार्थना करें। दोस्तों, मंगेशकर को इससे पहले नवंबर दो हज़ार उन्नीस में सांस लेने में तकलीफ की शिकायत के बाद अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उस समय गायिका की छोटी बहन उषा ने कथित तौर पर कहा था कि गायिका को वायरल इन्फेक्शन हुआ है। दोस्तों, आपको बता दें, बानवे वर्षीय गायिका ने कई भाषाओं में एक हज़ार से अधिक हिंदी फिल्मों में गाने रिकॉर्ड किए हैं। अट्ठाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस में लता मंगेशकर का जन्म हुआ था। दोस्तों, इन्होंने हिंदी सिनेमा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। लता मंगेशकर को भारतीय सिनेमा में अहम योगदान देने के लिए पद्म भूषण, पद्म विभूषण, दादा साहब फाल्के पुरस्कार समेत कई राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। उनका नाम गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में भी शामिल है। दोस्तों, इन्होंने बहुत ही छोटी उम्र में ही गायकी की शुरुआत कर दी थी। पिता के निधन के बाद उन पर परिवार की सारी जिम्मेदारी आ गई थी। दोस्तों, लता मंगेशकर की देश की सबसे बड़ी हस्तियों में से एक थी। इन्होंने ना सिर्फ अपनी जादुई कला से सभी को अपना कायल बनाया, बल्कि अपने अद्भुत व्यक्तित्व से भी सबकी पसंदीदा रही हैं। दोस्तों, पिछले कई दिनों से कोरोना जैसी बीमारी से जूझते हुए लता दीदी के लिए पूरा देश दुआ करता रहा, लेकिन उनका सफर इस दुनिया में अब खत्म हो गया है। दोस्तों, आठ जनवरी को लता मंगेशकर के कोरोना पॉजिटिव और निमोनिया जैसी बीमारी का शिकार होने के बाद मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। दोस्तों, आपको बता दें, ये आई सी यू में एडमिट थी। अब फिल्म इंडस्ट्री सहित देश विदेश से लता जी के निधन पर उन्हें श्रद्धांजलि मिल रही है। सभी में शोक की लहर है। दोस्तों, इस वीडियो के लास्ट में हम यही कहना चाहेंगे कि भगवान ईश्वर इनकी आत्मा को शांति दे। दोस्तों, इनसे जुड़ी और भी जानकारी को सबसे पहले जानने के लिए इस वीडियो के नीचे वाले लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए।